Bangladesh के आंतरिक हालात पर है भारत की नजर। मौजूदा Yunus सरकार की विदेश नीति और सुरक्षा व्यवस्था चिंता का विषय। पड़ोसी देश Bangladesh से पूर्व पीएम शेख हसीना को सत्ता से बेदखल किए हुए ढाई महीने हो गए हैं, लेकिन वहां की अंतरिम सरकार अभी तक दीर्घकालिक प्रशासन का कोई रोडमैप नहीं दे पाई है। Bangladesh के मौजूदा आंतरिक हालात उलझे हुए हैं और राजनीतिक पार्टियों का ऊहापोह भी साफ दिखाई दे रहा है। इसके बावजूद भारत नाउम्मीद नहीं है। भारत के कूटनीतिक रणनीतिकार मान रहे हैं कि अभी इंतजार करने की नीति ही सर्वश्रेष्ठ है, लेकिन उन्हें इस बात का पक्का भरोसा है कि वहां के भावी राजनीतिक घटनाक्रम में भारत के हितों को नजरअंदाज नहीं किया जाएगा। इसके साथ ही भारत Bangladesh के हालात पर पैनी नजर बनाए हुए है। सूत्रों का कहना है कि Bangladesh की आंतरिक स्थिति में पिछले दो महीने में कोई बदलाव नहीं आया है। राजनीतिक अस्पष्टता पहले की तरह ही है। प्रोफेसर मोहम्मद Yunus की अगुवाई अंतरिम सरकार की तरफ से चुनाव कराने या प्रशासन का कोई रोडमैप नहीं दिया गया है। मौजूदा पुलिस चुनावी व्यवस्था आदि में बदलाव के लिए समितियां गठित की गई हैं, जबकि संविधान में भी संशोधन करने के लिए अलग से समिति गठित करने का विचार हो रहा है। Bangladesh की केंद्र सरकार का सारा काम अस्थायी तौर पर हो रहा है। सरकार की आर्थिक नीति, विदेश नीति या सुरक्षा व्यवस्था को लेकर नीति सामने नहीं आ पाई है। पूर्व विपक्षी नेता बेगम खालिदा जिया की राजनीतिक पार्टी बीएनपी के भीतर भी इसको लेकर बेचैनी है। इसी हफ्ते बीएनपी के सदस्यों ने प्रोफेसर Yunus से मुलाकात कर उनसे आगामी चुनाव पर स्थिति स्पष्ट करने और अपने कैबिनेट से दो मंत्रियों को हटाने की मांग की है। इनकी तरफ से कुछ न्यायाधीशों को हटाने व ब्यूरोक्रेसी से भी लोगों को निलंबित करने की मांग की गई है। उक्त सूत्रों के मुताबिक ये बता रहा है कि प्रोफेसर Yunus के साथ बीएनपी के रिश्ते बहुत मधुर नहीं हैं। दूसरी तरफ पूर्व पीएम हसीना को सत्ता से बाहर करने में अहम भूमिका निभाने वाले अंतरिम सरकार पर दबाव बनाने का दबाव है। ये बताया जा रहा है कि जमात के लोग अंतरिम सरकार की जगह जल्द से जल्द निर्वाचित सरकार के गठन के पक्ष में हैं। पिछले दिनों अंतरिम सरकार के साथ बैठक में बीएनपी और जमात दोनों की तरफ से जल्द से जल्द चुनाव कराने की मांग रखी गई है, जबकि अंतरिम सरकार का तर्क है कि जब तक हर स्तर पर सुधार का एजेंडा लागू नहीं किया जाता, तब तक चुनाव प्रक्रिया को आगे बढ़ाने का कोई मतलब नहीं है। वैसे यह भी उल्लेखनीय तथ्य है कि अंतरिम सरकार ने आवामी लीग, पूर्व पीएम हसीना की पार्टी और पूर्व पीएम हसीना की सरकार में शामिल दूसरे राजनीतिक दलों को विमर्श के लिए नहीं बुलाया है। कूटनीतिक सूत्रों का कहना है कि जिस तरह की स्थिति बन रही है, उससे लगता है कि पड़ोसी देश में राजनीतिक अस्थिरता काफी लंबे समय तक चल सकती है। उधर भारतीय उच्चायोग की गतिविधियां बहुत ही सीमित हैं। सुरक्षा दृष्टिकोण से भारत ने वहां से अपने काफी सारे राजनयिकों को वापस बुला लिया है, जिससे वीजा देने संबंधी प्रक्रिया भी काफी सीमित हो गई है। मांग के मुताबिक बीमार व्यक्तियों को भी समय पर वीजा देने में समस्या आ रही है। जब तक अंतरिम सरकार सुरक्षा प्रबंध को चाक चौबंद नहीं करेगी, भारत के लिए सामान्य वीजा सेवा देना मुश्किल है।